Hello friends, I am Indrajeet and you are very welcome my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं delhi police constable 2023 की। इस भर्ती में कितने लोगों ने फॉर्म है फिल किया है, साथ ही साथ हम इसके Expected Cut Off की बात करेंगे। 2023 में इसका Expected Cut Off है वो कितना जाने वाला है, ओके, और यहाँ पर कितना कंपटीशन है आपके साथ होने वाला है, आप लोगों को इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी वो देने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। delhipolice constable के ऑनलाइन फॉर्म की बात करूंगा। सबसे पहले 1 सितंबर से इसके ऑनलाइन फॉर्म है वो स्टार्ट हो गए थे और 30 सितंबर 2023 इसकी लास्ट डेट है। ओके, अब यहाँ पर इसकी भर्ती की बात करूँ तो टोटल यहाँ पर 7,547 पदों पर यह भर्ती है निकाली गई है। ओके, अच्छी भर्ती है, भारी भर्ती है, बम्पर भर्ती है। और यहाँ पर जो भर्ती निकाली गई है फॉर्म भी बहुत अधिक संख्या में भरे गए हैं। सबसे पहले मैं पुरुष कैंडिडेट की बात करूँगा। ओके, पुरुषों की कुल भर्ती है 5056 पदों पर जो भर्ती निकाली गई है और महिलाओं की भर्ती 2491 पदों पर महिलाओं की भर्ती निकाली गई है। यहाँ पर दोनों को आंकड़ा बताने वाला हूँ कि किन पदों पर कितने फॉर्म में भरे गए हैं। ओके, अब यहाँ पर इसके बाद मैं आप लोगों को एग्जामिनेशन डेट की भी जानकारी देता हूँ। उसका यहाँ पर देखिए, आप जान सकते हैं, आप लोगों का ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी देख लिया है कि इसका एग्ज़ाम है कब से होने वाला है। तो यहाँ पर इसका एग्ज़ाम है 14 नवंबर 2023 से इसका ऑनलाइन एग्ज़ाम है वो सी बी टी फर्स्ट एग्ज़ाम है वो स्टार्ट हो जाएगा। ओके, आप डेट नोट कर सकते हैं, 14 नवंबर से स्टार्ट होगा तो 5 दिसंबर 2023 तक इसका ऑनलाइन एग्ज़ाम है वो चलेगा। आप आज से ही अच्छे से तैयारी कीजिएगा जिससे आपका सिलेक्शन हो सके। चलिए फ्रेंड्स, कितने लोगों ने फॉर्म फिल किया है और Expected Cut Off है और कितनी जाएगी, हम डायरेक्ट जो हमारा ऑफिशियल डाटा है उसके माध्यम से जानेंगे। सबसे पहले हम delhi police constable के Expected Cut Off की बात कर लेते हैं कि 2023 में कितना कट ऑफ है और जाने वाला है और कितने अंक पर आप लोगों का सिलेक्शन होने वाला है। सबसे पहले यूआर यानी कि सामान्य कैटेगरी, ओके, जिनका जो कट ऑफ है यहाँ पर आप देख सकते हैं 74 से लगाकर 79 तक जो पुरुष कैंडिडेट है इनका कट ऑफ हो जाएगा। यूआर की जितनी फीमेल कैंडिडेट है उनका जो कट ऑफ यहाँ पर आप देख पाएंगे 76 से लगाकर 78 तक जो कट ऑफ है उनका जाएगा यूआर कैटेगरी। ओबीसी की बात करूँगा, ओबीसी कैंडिडेट है यहाँ पर इनका जो कट ऑफ है 73 से लगाकर 77 तक जो इनका कट ऑफ है वो जाने वाला है। फीमेल कैंडिडेट है ओबीसी वाली, इनका जो कट ऑफ है 62 से लगाकर 64 तक है इनका कट ऑफ है वो जाएगा।
ऐसी कैटेगरी ऐसी कैटेगरी की बात करने वाला हूँ। ओके, यहाँ पर पुरुष कैंडिडेट है ऐसी कैटेगरी वाले जिनका जो कट ऑफ है यहाँ पर 68 से लगाकर 72 तक यहाँ पर कट ऑफ है वो जा सकता है। फीमेल कैंडिडेट की बात करूँगा, यहाँ पर एसटी कैटेगरी की जितनी भी फीमेल महिलाएं इनका जो कट ऑफ है यहाँ पर जाएगा 55 से लगाकर 58 तक जो कट ऑफ है इनका जाने वाला है। एसटी कैटेगरी की बात कर लेते हैं, जो एसटी कैटेगरी है इनका जो कट ऑफ है यहाँ पर 69 से लगाकर 76 तक है वो कट ऑफ है इनका जाने वाला है। फीमेल कैटेगरी की बात करूँगा, यहाँ पर इनका जो कट ऑफ है 52 से लगाकर 62 तक है इनका जो कट ऑफ है वो जा सकता है। एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट की बात करने वाला हूँ, यहाँ पर इनका जो कट ऑफ है वो यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, यहाँ पर देखेंगे 64 से लगाकर 69 तक इनका कट ऑफ जाने वाला है पुरुष कैंडिडेट का, और फीमेल कैंडिडेट का यहाँ पर देख पाएंगे 50 से लगाकर ओके 52 से लगाकर 56 तक यहाँ पर इनका जो कट ऑफ है वो जाएगा। ओके, ये आप देख सकते हैं। और इतने अंक तो आपको लाना ही लाना है। आप की कोशिश ये रहेगी कि आपकी कैटेगरी के अनुसार आप इतने अंक ला सकें, तब जाकर के आप लोगों का delhi police constable में सिलेक्शन है वो फर्स्ट अटेम्प्ट में सिलेक्शन हो पाएगा। अगर आप सीबीटी फर्स्ट क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आप लोगों को इतने अंक लाना अनिवार्य रहेगा, तब जाकर आप सेकंड मेन एग्ज़ाम में ओके जो क्वालिफाई हो पाएंगे। अब हम इसकी टोटल फॉर्म फिल करने की बात कर लेते हैं। ओके, कितने लोगों ने इस वैकेंसी में फॉर्म वो भरा है, delhi police constable के टोटल फॉर्म कितने फिल हुए हैं आप यहाँ पर देख पाएंगे। ओके, कुल जो फॉर्म है भारी संख्या में फिल हुए हैं 2023 में। अभी तक की बात करूं तो अब तक चौपन लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ अड़तीस फॉर्म में वो भरे जा चुके हैं। यहाँ पर आपका कंपटीशन है बहुत ही तगड़ा होने वाला है। ओके, एक एक कैटेगरी की बात करूँगा, जो यूआर कैटेगरी है उसके फॉर्म की बात करूँगा तो यहाँ पर आठ लाख छाछठ हज़ार छः सौ पचास फॉर्म भरे गए हैं। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है उसके फॉर्म की बात करूँगा तो यहाँ पर तीन लाख ओके तीन लाख तेईस सौ तैंतीस फॉर्म यहाँ पर भरे गए हैं। ओबीसी कैटेगरी की बात करूँगा तो यहाँ पर देख सकते हैं दो लाख सैंतीस हज़ार सोलह सौ छः फॉर्म इस भर्ती के लिए भरे गए हैं। एससी कैटेगरी है, ओके यहाँ पर देख पाएंगे एससी जो कैटेगरी है उसके फॉर्म की बात कर लेता हूँ, यहाँ पर उसकी ग्यारह लाख नौ हज़ार ओके पंचानवे हज़ार एक सौ चौहत्तर फॉर्म वो भरे गए हैं। एसटी कैटेगरी की बात कर लेते हैं, यहाँ पर छः लाख ओके छः लाख अस्सी हज़ार एक सौ पिचहत्तर फॉर्म यहाँ पर भरे गए हैं। एक सर्विसमैन वाले कैंडिडेट हैं, उनके फॉर्म की बात करूँगा तो यहाँ पर छः हज़ार चार सौ चौरानवे फॉर्म लगभग भरे गए हैं अभी तक। तो अभी तक के डाटा आप देख सकते हैं, इतने फॉर्म इस भर्ती के लिए फिल हो चुके हैं। बहुत ही भारी तगड़ा कंपटीशन है, होने वाला है। आप इस वैकेंसी के लिए अच्छे से तैयारी कीजिएगा जिससे आप क्वालिफाई हो सके। मैं अपना वीडियो समाप्त करूंगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you friends.